तो जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। तो फ्रेंड्स, आज की जो assam rifles की जो हमारी वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि काफ़ी सारे कैंडिडेट ये पूछ रहे थे हमसे कि सर मैं जनरल कैंडिडेट हूँ और हमारे जनरल में सीट नहीं है, और या फिर मैं एसटी या फिर ओबीसी कैंडिडेट हूँ, हमारे ओबीसी में सीट नहीं है। मतलब आपको पता है दोस्तों, अभी इस बार सीट बहुत कम आई है, किसी कैटेगरी में ज़ीरो सीट है और बच्चा वो अप्लाई करना चाहता है जनरल से, तो क्या वो अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता। तो दोस्तों अभी मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ assam rifles की, जहाँ से ऑनलाइन हो रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको दो से तीन चीज़ें बताऊँगा जो कि आपको ध्यान देनी है, ठीक है, ताकि आप कोई फॉर्म भरते वक्त ऐसी गलती ना कर सको, ठीक है। पहली बात तो मैं आपको बता दूँ कि इस बार assam rifles में थोड़ा ऑनलाइन का कुछ प्रोसेस अलग है। पहले बात मैं आपको बता दूं, अगर आप टेक्निकल और ट्रेडमैन में आपको डालना है, आपको अपना यहाँ पे स्टेट चूज़ करना है, ठीक है। अगर मानते हैं कि मैं अपना बिहार स्टेट चूज़ करता हूँ, तो यहाँ पे दोस्तों आपको बिहार से सिर्फ इतनी ही ट्रेड्स दिखाई जाएंगी जितनी ट्रेड्स अवेलेबल है, ठीक है। तो मैं आपको पहले दो तीन चीज़ें दिखा देता हूँ, उसके बाद आप इसको देख के आप समझ लेना, उसके बाद ही आ, आप इसमें अप्लाई करना। बाई चांस अगर कोई कैंडिडेट बिहार का और वो क्लर्क से अप्लाई करना चाहता है तो दोस्तों यहाँ पे दिखाया जाएगा कि, कि क्लर्क में सीट किस किस कैटेगरी की है। अगर देखो जनरल कैटेगरी की भी सीट है और ओबीसी में भी सीट है, एससी एसटी में कोई सीट नहीं है, ठीक है। तो एससी एसटी वाला बच्चा जनरल में फ़ाइट कर सकता है, ठीक है। ये मैंने आपको बात बताई है। अब आप, मैं एक दूसरी चीज़ दिखाता हूँ। मान लेते हैं अगर कोई बच्चा नर्सिंग से भरना चाहता है बिहार से, तो आप यहाँ पर देखो, यहाँ पे सिर्फ जनरल की सीट है, ओबीसी एससी एसटी की सीट बिल्कुल भी नहीं है। तो अब ये जो बच्चा ओबीसी या एससी एसटी से आता है, क्या वो जनरल में फाइट कर सकता है? क्योंकि आपको पता है नर्सिंग में सिर्फ दो सीट आई है बिहार से, और वो भी सिर्फ जनरल में है, ओबीसी और एससी एसटी में नहीं है। तो वो बच्चे को अप्लाई करने के लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने इसको जनरल से अप्लाई कर दिया, ठीक है, और आपने I agree पे करके ओके किया, उसके बाद दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा, ठीक है। दोस्तों जब आप ऊपर में देखो ये रेड लाइन में क्या लिखा है, जरा इस चीज़ पे आपको पूरा ध्यान देना है। ऐसे नहीं कि आपने आंख बंद करके आपने अप्लाई मार दिया और आपको जब रैली में गए तो आपको वहाँ पे बहुत बड़ा धक्का लगेगा, क्योंकि आप वहाँ पे बाहर हो सकते हो, ठीक है। आपने अगर ओबीसी कैटेगरी में और आपने अगर जनरल से किया है तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे आपने आपका जो कैटेगरी जो आपने सेलेक्ट किया था अप्लाई के वक्त जनरल है, क्योंकि दोस्तों सीट जनरल में है, ओबीसी में नहीं है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा मैं बताता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप एक चीज़ देख रहे होगे, ये नीचे की तरफ जब आप आते हो तो यहाँ पे दोस्तों आप देखो कि यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है कि यहाँ पे आपको अपनी कास्ट, जो आपकी रियल में कास्ट है, अगर आप जनरल से आते हो तो आप जनरल में सेलेक्ट कर सकते हो, अगर आप एसटी में आ सकते हो तो एसटी में कर सकते हो। दोस्तों ये क्यों करना है, ये वो बच्चे करेंगे दोस्तों जिनको एज में रिलैक्सेशन चाहिए, ठीक है। अगर आप एसटी में आते हो तो और जनरल में सीट है तो आप एसटी में डाल दो और तब जा कर के आप अप्लाई करो, तब आपको वहाँ पे दोस्तों एज में रिलैक्सेशन भी मिलेगी और आपका वहाँ पे जो फाइट करोगे आप जनरल की सीट से तो जा कर के आपका वैल्यू होगा। और अगर आप ओबीसी में आते हो तो आप ओबीसी में करो, या फिर अगर आप ईडब्ल्यूएस के अंडर आते हो तो आप ईडब्ल्यूएस के एस के अंडर करो, ठीक है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी थी जो कि काफ़ी बच्चे इसमें घबरा रहे थे कि सर हमारे ट्रेड में मतलब हमारे कैटेगरी में सीट नहीं है तो हम किस प्रकार से फाइट करें। तो जो जनरल कैंडिडेट है उनके लिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो जनरल कैंडिडेट से अपने फाइट कर सकते हैं। बाकी जो हमारे एस सी एस टी और ओ बी सी से आते हैं, अगर उनके कैटेगरी में सीट नहीं है तो वो भी जनरल से फाइट करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपको अप्लाई किस प्रकार से करना है तो आप वो देख लेना, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग जब अपना क्या बोलते हैं क्वालिफिकेशन भरोगे तो वो बिल्कुल सही सही भरना, क्वालिफिकेशन में कुछ गलत सलत मत भर देना, ठीक है। और दूसरी चीज़, अगर आपने वहाँ पे कोई आपका अगर एक्सपीरियंस वगैरह आता है, जैसे कि क्लर्क में मैंने बताया था कि टाइपिंग सर्टिफिकेट मांगते हैं, तो टाइपिंग सर्टिफिकेट आपको जो है कि अपलोड कर देना है, ठीक है। और बिना अपलोड किए हुए आपका वो फॉर्म फिलअप नहीं होगा। बाकी दोस्तों अगर आप टेंथ पास या कोई भी फॉर्म भर रहे हो तो टेंथ पास में दोस्तों आपको कोई भी मतलब आ, कुछ भी आपको नहीं मतलब डालना है उसमें, किसी प्रकार का एक्सपीरियंस, कोई टाइपिंग वगैरह कुछ नहीं डालना है, ठीक है, वो आप डाल सकते हो। बाकी फोटोग्राफ आप लोग का जो होना चाहिए वो बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए, ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, वाइट ही चलेगा। और आपकी जो टेंथ की मार्कशीट की आपको फोटोकॉपी डालनी है, एक आईडी में आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट या आधार कार्ड या वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी आपको डाल देना है, ठीक है। और देन दोस्तों आप लोग को उस पर आपको जो आप बी ग्रुप या सी ग्रुप में आते हैं तो इस पर आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। जब आप अपना फीस फिलअप कर रहे होगे तो आपको वहाँ पे आपका ग्रुप भी बताया जाएगा कि आपको बी ग्रुप का फ़ी डालना है या सी ग्रुप का डालना है। तो फ़ी की रिसिप्ट लेना मत भूलना आप लोग, फ़ी की रिसिप्ट ज़रूर आप लोग अपनी प्रिंट करा लेना, क्योंकि दोस्तों रैली में फ़ी की रिसिप्ट भी कभी कभी मांगी जाती है, तो फ़ी की रिसिप्ट मंगा लेना। और अगर अभी भी किसी बच्चे को कोई कन्फ्यूजन हो रही है फॉर्म भरने में या फिर कोई दिक्कत आ रही है तो वो मुझे कमेंट कर सकता है, उसके लिए भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। जय हिंद।